नमस्ते दोस्तों, यहाँ पर हमें एक प्यारी सी दादी दिखाई दी और दादी के साथ हमने एक फ़ोटो लिया तो दादी के चेहरे पर बहुत ही खुशी दिखाई दे रही है, आप सब देख सकते हो। और आगे चलते ही हमें यहाँ पर शिव जी का मंदिर दिखाई दिया। तो भाई जल अभिषेक करना भी ज़रूरी है। तो हरिओम बोलते हम आगे चल पड़ते हैं खाने की ओर। यहाँ पर हमने एक ट्रेडिशनल यहाँ की थाली भी मंगवाई, तो जिसमें पनीर की सब्जी, दाल मखनी, सैलड, दही, चावल और साथ में थे रोटियाँ। और यहाँ पर मैंने लिया मेरे लिए बिना प्याज लहसुन वाली सब्जी और रोटी, साथ में हरी मिर्च। जर्मन बेकरी का मैंने पहले ही आपके साथ वीडियो शेयर किया, तो आप सबकी रिक्वायरमेंट थी कि जर्मन बेकरी की और केक्स भी दिखाई दी जाए। तो ये देखिए, ये दोनों भैया जो है कितने प्यार से पेस्ट्रीज कट करके देते हैं। जर्मन बेकरी की और भी बहुत सारी चीज़ें मेरे बच्चों ने ट्राई की तो सबको बहुत ही पसंद आया। और बाहर ही आप देख सकते हो कि कॉफ़ी बीन्स और ककाओ बीन्स के फ़ोटोज़ लगे हुए हैं। और आपको मैं दिखाती हूँ कि बहुत सारी केक्स इनकी और भी है और इनके पास पाई भी बहुत ही टेस्टी है। ये सब खा पीकर आगे चल पड़ते हैं और सुंदर नज़ारे का हम एंजॉय करते हैं। पहाड़ों और साथ में यहाँ पर हरियाली का ये नज़ारा देखकर मेरी तो तबीयत एकदम खुशम खुश हो गई। ये देखकर शायद आपके चेहरे पर भी खुशी छा गई होगी। ये देखिए कुदरत का कमाल, पहाड़ तो दिखाई दे रहे हैं पर एक पहाड़ पर नॉर्मल है और बीच के पहाड़ पर आप देख सकते हो कि कितना सारा स्नो है। तो यही तो है कुदरत का कमाल। दादी को तो हम सब ने पहले देख लिया, पर दादी के साथ जब फोटो लिया तो दादी की खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। अगर हमारी वजह से किसी के चेहरे पर खुशी आती है तो उससे बढ़कर और खुशी कोई हो ही नहीं सकती है। यहाँ पर ये भैया का कहना है कि पुष्पा स्टाइल में पान बनाते, पर पान कुछ खुले खुले थे तो खाने का मन तो नहीं हुआ, पर फोटो ज़रूर से ले लिया। और यहाँ पर बच्चे आ गए कुछ एडवेंचर करने के लिए। तो आप देख सकते हो कि कितनी हाइट पर पैरासूट है और बच्चे हमारे इसमें घूम रहे। और भाई ये एकदम हाई पर गए थे, तो मुझमें तो हिम्मत नहीं है इतना हाई पर जाने की, तो मैंने इनके ही सारे वीडियोस और फ़ोटो ले लिए। यहाँ पर लो बीपी और हाई बीपी वाले नहीं जा सकते।
और
दूर से ही मुझे नाग देवता का मंदिर दिखाई दिया और पहाड़ों के बीच में मंदिर है। तो भाई पहाड़ भी आप देख सकते हो कि कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं। और यही बीचों बीच में नाग देवता का एकदम छोटा सा मंदिर है और यहाँ पर भी हम दर्शन करने के लिए चले गए। अंदर जाने के लिए तो यहाँ के लोगों ने मना किया, पर बाहर से ही दर्शन कर लिए और फिर से वही नज़ारा हमने देखना शुरू कर दिया। और ये Manali का कौन सा हिस्सा है, ये सारा चीज़ें मैं कैप्शन में मेंशन कर दूंगी। आगे चलते ही हमें यहाँ पर एक इस तरह का कुंड दिखाई दिया। कुंड तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, पर जो इसके पाइप में से पानी आता है ना, एकदम साफ सुथरा, और यहाँ के लोग जो है इसका पीने में इस्तेमाल करते हैं। और काफ़ी सारे जो टूरिस्ट आते हैं ना घूमने के लिए, वो भी इस पानी को बॉटल में भरकर लेकर जाते हैं। तो हर हर महादेव। फिर से हमें यहाँ पर शिव जी का मंदिर दिखाई दिया और मुझे यहाँ पर शिव जी को जल अभिषेक करने का मौका मिल गया। बहुत सुंदर और बहुत छोटा सा ये मंदिर था जिसके अंदर शिव जी और साथ में शिव और पार्वती की प्रतिमा भी थी और उसके ही अपोजिट में हमें यहाँ पर और छोटा सा शिवलिंग वाला मंदिर दिखाई दिया। यहाँ पर भी शिव पार्वती थे और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो कि किस तरह से छोटा सा शिवलिंग है और उसके ही अपोजिट में यहाँ पर हनुमान जी है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। तो जल्द मिलेंगे नए वीडियो में।